प्रिय व्यूअर्स, आईएएस प्रारंभिक परीक्षा 2021 के मद्देनजर हमारी टीम ने आपके लिए अक्टूबर 2020 से मई 2021 तक की घटनाओं का विषयवार संकलन तैयार किया है। इसके लिए Drishti IAS यूट्यूब चैनल के साप्ताहिक करंट न्यूज बुलेटिन को विषयवार संकलित किया गया है। इसके जरिए आप राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी जैसे विषयों से जुड़ी सभी बड़ी और महत्वपूर्ण घटनाओं का एक साथ क्विक रिवीजन कर सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए हर एक रिवीजन वीडियो के साथ पीडीएफ भी उपलब्ध कराई जाएगी। उम्मीद है हमारी यह पहल आपकी सुनिश्चित सफलता के लिए उपयोगी साबित होगी।
हाल ही में कैग ने रेलवे के खर्च पर चिंतित करने वाले आंकड़े पेश किए हैं। कैग की ताज़ा ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक टिकट बिक्री और माल भाड़े के ज़रिए भारतीय रेलवे ने जितना राजस्व इकट्ठा किया है, उसमें से पिछले पाँच सालों में लगातार कमी दर्ज की गई है। इसके अलावा वित्तीय वर्ष 2018-19 में भारतीय रेलवे ने आय से ज़्यादा खर्च किया है। इस दौरान रेलवे ने प्रति सौ रुपए की आय के लिए एक सौ एक दशमलव सात सात रुपए खर्च किए हैं। हालाँकि सामान्य तौर पर देखा जाए तो यह आंकड़ा सत्तानवे दशमलव दो नौ रुपए है, लेकिन अगर 2018-19 की कुल कमाई में NTPC और कॉनकॉर यानी container corporation of India limited की माल भाड़ा कमाई को हटा दिया जाए तो यह आंकड़ा एक सौ एक रुपये सतहत्तर पैसे तक पहुँच जाता है। आपको बता दें कि आय अर्जन करने के बाद रेलवे जितना खर्च करती है, उसे ऑपरेटिंग रेशियो कहते हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि जिस तरह पिछले सालों में राजस्व में कमी आई है, उसकी वजह से एलआईसी निधि जैसे अतिरिक्त बजट स्रोतों पर रेलवे की निर्भरता बढ़ी है। वहीं हालिया लॉकडाउन के चलते रेलवे के वित्तीय हालात और खराब होने के बाद भी रिपोर्ट में है। आगे रिपोर्ट की माने तो सभी रेलवे जोन में एक जैसी स्थिति नहीं है। वित्तीय वर्ष 2015 से लेकर 2019 के बीच देश के 17 जोन में से 9 जोन का ऑपरेटिंग रेशियो औसतन 100 फ़ीसदी या उससे कम, जबकि चार जोन का ऑपरेटिंग रेशियो 150 या उससे ज़्यादा है। यानी इन चार जोन में प्रति सौ रुपए के लिए 150 रुपए से अधिक खर्च किए गए हैं। राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2020 के परिणाम जारी किए गए। इस पुरस्कार का खाका डीपीआईआईटी यानी department for promotion of industry and internal trade द्वारा तैयार किया गया है। इसका मकसद नवाचारी उत्पाद या समाधान मुहैया कराने वाले स्टार्टअप्स और इकोसिस्टम इनेबलर्स को पहचानना है। पहचाने गए स्टार्टअप्स और इकोसिस्टम इनेबलर्स के लिए यह भी ज़रूरी है कि वे न केवल रोज़गार सृजन और वेल्थ क्रिएशन करते हों, बल्कि सामाजिक लाभ पहुँचाने में भी उनकी भूमिका हो।
पुरस्कारों के पहले संस्करण में 12 क्षेत्रों में आवेदन आमंत्रित किए गए थे, जिन्हें कुल 35 श्रेणियों में उपवर्गीकृत किया गया था। ये 12 क्षेत्र कृषि, शिक्षा, उद्यम प्रौद्योगिकी, ऊर्जा, वित्त, खाद्य, स्वास्थ्य, इंडस्ट्री 4.0, अंतरिक्ष, सुरक्षा, पर्यटन और शहरी सेवाएँ हैं। इनके अलावा महिलाओं के नेतृत्व वाले शैक्षणिक परिसरों में स्थित और ग्रामीण क्षेत्रों को प्रभावित करने वाले स्टार्टअप को अलग से पुरस्कार के लिए शामिल किया गया। सभी आवेदकों का मूल्यांकन नवाचार, स्केलेबिलिटी और आर्थिक प्रभाव, सामाजिक प्रभाव, पर्यावरण प्रभाव व समावेशिता तथा विविधता सरीखे छह व्यापक मापदंडों के आधार पर किया गया था। इवेंट के दौरान स्टार्टअप इंडिया शोकेस और ब्लॉकचेन आधारित प्रमाण पत्र सत्यापन प्रणाली सिस्टम को लॉन्च किया गया। Startup India showcase startup India portal का एक हिस्सा है। यह देश के सबसे बेहतरीन स्टार्टअप के लिए एक ऑनलाइन खोजी प्लेटफॉर्म मुहैया कराता है। ब्लॉकचेन आधारित प्रमाण पत्र सत्यापन प्रणाली डीपीआईआईटी द्वारा जारी किए गए पहचान के प्रमाण पत्रों के त्वरित सत्यापन और पहुँच को सुनिश्चित करेगा। इससे सरकारी विभागों, खरीदी संस्थाओं, निवेशकों और अन्य तीसरे पक्षों को किसी प्रमाणित स्टार्टअप की जानकारी मिल सकेगी। एफआईएस ने एक रिपोर्ट जारी की जिसके मुताबिक इस साल दुनिया भर में सबसे ज्यादा रियल टाइम ट्रांजैक्शन भारत में हुए हैं। कोविड 19 महामारी के चलते भारत में प्रतिदिन 41 मिलियन के आसपास रियल टाइम पेमेंट ट्रांजैक्शन हुए। पिछले साल के मुकाबले यह आंकड़ा दोगुना से भी ज्यादा है। इसके अलावा दूसरे छह देशों में भी दोगुने से अधिक की तेजी देखी गई है। लेकिन अगर वृद्धि दर के नजरिए से देखा जाए तो इनमें बहरीन का नाम सबसे ऊपर है, जहाँ वृद्धि दर छह सौ सत्तावन फीसदी रही है। दूसरे पायदान पर घाना है, जहाँ वृद्धि दर चार सौ अट्ठासी फीसदी और तीसरे स्थान पर फिलीपींस है, जहाँ वृद्धि दर तीन सौ नौ फीसदी आंकी गई है। वहीं भारत की वृद्धि दर दो सौ तेरह फीसदी रही। प्रति व्यक्ति के हिसाब से रियल टाइम ट्रांजैक्शन की बात करें तो यह दक्षिण कोरिया में सबसे ज्यादा है। रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि वर्तमान में अमेरिका में 130 से ज्यादा वित्तीय संस्थान रियल टाइम पेमेंट्स को लागू कर रहे हैं, जो कि सितंबर 2019 की तुलना में पांच गुना है। वहीं छप्पन फीसदी से ज्यादा यूरोपीय भुगतान सेवा प्रदाता pan European SEPA credit transfer instant payments network में शामिल हो गए हैं, जिससे 20 देशों में इंस्टेंट पेमेंट में तेजी आई है। आपको बता दें कि एफआईएस दुनिया भर में रियल टाइम पेमेंट्स को सपोर्ट करता है और भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, चीन और ब्रिटेन जैसे 24 देशों में इंस्टेंट ट्रांजैक्शन की प्रोसेसिंग कर रहा है। प्रधानमंत्री ने स्वामित्व योजना के तहत संपत्ति कार्ड के वितरण का हाल ही में शुभारंभ किया। इसमें लगभग एक लाख संपत्ति धारक अपने मोबाइल फोन पर आए एसएमएस लिंक के जरिए अपना संपत्ति कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। बाद में संबंधित राज्य सरकारों द्वारा संपत्ति कार्ड की हार्ड कॉपी दी जाएगी। स्वामित्व एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जिसे पंचायती राज मंत्रालय के अंतर्गत लाया गया है। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस यानी 24 अप्रैल 2020 के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह योजना शुरू की थी।
इस योजना का मकसद ग्रामीण क्षेत्रों में घरों के मालिकों को रिकॉर्ड ऑफ़ राइट्स प्रदान करना और संपत्ति कार्ड जारी करना है। इस योजना को 2020 से 2024 की चार साल की अवधि में पूरे देश में लागू किया जाएगा। यह देश के लगभग 6.62 लाख गाँवों को कवर करेगा। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और कर्नाटक राज्यों के गाँवों, साथ ही पंजाब और राजस्थान के कुछ सीमावर्ती गाँवों को 2020-21 के पायलट चरण में शामिल किया जा रहा है। इसमें करीब एक लाख गाँव शामिल होंगे। इन सभी छह राज्यों ने ग्रामीण क्षेत्रों के ड्रोन सर्वेक्षण और योजना के क्रियान्वयन के लिए सर्वे ऑफ़ इंडिया के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इन राज्यों ने डिजिटल प्रॉपर्टी कार्ड के प्रारूप और ड्रोन आधारित सर्वेक्षण के लिए गाँवों के चयन को भी अंतिम रूप दे दिया है। विभिन्न राज्यों में इस संपत्ति कार्ड के लिए अलग अलग नाम का इस्तेमाल किया जा रहा है। हरियाणा में इसे टाइटल डीड, कर्नाटक में rural property ownership records, Madhya Pradesh में अधिकार अभिलेख, महाराष्ट्र में सनद, उत्तराखंड में स्वामित्व अभिलेख और उत्तर प्रदेश में घरौनी नाम दिया गया है। Royal Swedish Academy of Sciences ने इकोनॉमिक साइंस के लिए सवेरिएज रिक्सबैंक पुरस्कार की घोषणा की। इस पुरस्कार को आमतौर पर अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है। इस वर्ष यह पुरस्कार पॉल और मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को दिया गया है। दोनों विजेता वर्तमान में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में पढ़ाते हैं। इन्हें यह पुरस्कार नीलामी सिद्धांत में सुधार और नए नीलामी प्रारूपों के इन्वेंशंस के लिए दिया गया है। दोनों विजेता 10 मिलियन स्वीडिश क्रोनर यानी लगभग 8.33 करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि समान रूप से साझा करेंगे। आपको बता दें कि विल्सन ने कॉमन वैल्यू के साथ वस्तुओं की नीलामी के लिए सिद्धांत विकसित किया है। कॉमन वैल्यू किसी वस्तु के लिए एक ऐसा मूल्य होता है जो पहले से अनिश्चित होता है, लेकिन अंत में सभी के लिए समान होता है। वहीं मिलग्रोम ने नीलामी का एक और अधिक सामान्य सिद्धांत तैयार किया, जिसमें न केवल कॉमन वैल्यू को बल्कि निजी मूल्यों को भी शामिल किया गया। किसी वस्तु के लिए निजी मूल्य सभी बिडर्स के लिए अलग अलग होता है। नीलामी सिद्धांत से किसी वस्तु की कीमत की खोज की जाती है। नीलामी का सिद्धांत इस बात का अध्ययन करता है कि नीलामी कैसे तैयार की जाती है, उन्हें कौन से नियम नियंत्रित करते हैं, बोली लगाने वाले कैसे व्यवहार करते हैं और नतीजे क्या रहते हैं। नीलामी को डिजाइन करते समय तीन मुख्य बातों को समझने की जरूरत है। पहली यह कि नीलामी का नियम क्या है, मतलब नीलामी में खुली बोली है या बंद बोली। इसके आधार पर भी बोलियाँ अलग-अलग हो सकती हैं। यही नहीं, सिंगल बिड्स बनाम मल्टीपल बिड्स में भी बिडर्स के बोली व्यवहार में अंतर हो सकता है। दूसरा मुख्य वेरिएबल वह वस्तु या सेवा होती है जिसे नीलामी के लिए रखा जा रहा है। कुछ वस्तुएँ और सेवाएँ सभी बिडर्स के लिए कॉमन वैल्यू की हो सकती हैं, लेकिन कुछ वस्तुओं या सेवाओं के लिए सभी बिडर की नज़र में निजी मूल्य अलग-अलग हो सकता है। तीसरा मुख्य वेरिएबल है अनिश्चितता। इसके मुताबिक किस बिडर को वस्तु के बारे में क्या-क्या जानकारी है, यह दूसरे बिडर को नहीं पता होता है।
डब्ल्यूएफपी यानी विश्व खाद्य कार्यक्रम को 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार के लिए चुना गया है। पुरस्कार के दौरान नोबेल समिति ने सशस्त्र संघर्ष और भुखमरी के बीच संबंध पर ज़ोर दिया। समिति के मुताबिक लगभग 80 फ़ीसदी क्रोनिक कुपोषित बच्चे सशस्त्र संघर्ष से प्रभावित देशों में बसते हैं। डब्ल्यूएफपी द्वारा इन क्षेत्रों में किए जाने वाले प्रयासों को ध्यान में रखा गया है। गौरतलब है कि कोरोना वायरस महामारी ने खाद्य सुरक्षा और अकाल की समस्या को बढ़ा दिया है। यह अनुमान है कि महामारी के प्रभाव में भूखे लोगों की संख्या कहीं ज़्यादा बढ़ सकती है। समिति की माने तो जीरो हंगर अपने आप में एक फोकस बिंदु होना चाहिए। ज़ाहिर सी बात है कि भूख को टाला नहीं जा सकता। ऐसे समय में डब्ल्यूएफपी को मिलने वाला यह सम्मान लोगों को इस ओर जागरूक करेगा। आपको बता दें कि डब्ल्यूएफपी की स्थापना 1961 में की गई थी। इसने उन्नीस में सूडान में पहला विकास कार्यक्रम शुरू किया। यह भारत में भी उन्नीस से ही काम कर रहा है। डब्ल्यूएफपी भूख की समस्या पर ध्यान देने वाले और खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देने वाले बड़े मानवीय संगठनों में से एक है। आरबीआई ने देश के विदेशी मुद्रा और स्वर्ण भंडार के प्रबंधन के लिए एनजीटीए यानी नेक्स्ट जनरेशन ट्रेजरी एप्लीकेशन को लाने का फैसला लिया है। यह एप्लीकेशन आरबीआई के कामकाज में सुधार लाएगा। एनजीटीए का इस्तेमाल मल्टी करेंसी लेन देन और सेटलमेंट में किया जाएगा। इसके अलावा वेब आधारित यह एप्लीकेशन नए उत्पादों और प्रतिभूतियों को लॉन्च करने में स्केलेबिलिटी, गतिशीलता और लचीलापन भी लाएगा। एनजीटीए के लिए आरबीआई ने एलिजिबल वेंडर्स को बोली के लिए आमंत्रित किया है। इसके लिए उन वेंडर्स को पात्र माना गया है जो फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज, विदेशी मुद्रा मुद्रा बाज़ार और गोल्ड जैसे एसेट्स में लेन देन करते हैं। इसका कार्य fixed income securities, forex, money market, gold सरीखे एसेट्स में लेन देन, पोर्टफोलियो प्रबंधन, कार्य प्रवाह प्रबंधन, आरक्षित प्रबंधन, विभिन्न थर्ड पार्टी और इन हाउस सिस्टम के साथ एकीकरण करना है। एनजीटीए ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से सिक्योरिटीज या अनुबंध की सभी ज़रूरी जानकारियों को ऑटोमेटिक ही ले लेगा। महामारी के चलते बदहाल हुई आर्थिक मांग को फिर से पटरी पर लाने के लिए बीते दिनों वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने तिहत्तर हज़ार करोड़ के दो नए प्रस्तावों की घोषणा की। इन प्रस्तावों को दो बड़े भागों में बांटा गया है, एक उपभोक्ता खर्च और दूसरा पूंजीगत व्यय। मीडिया से मुखातिब होते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि उपभोक्ता खर्च प्रस्ताव में एलटीसी यानी leave travel concession cash voucher योजना और विशेष पर्व अग्रिम योजना शामिल हैं। LTC CASH VOUCHER योजना खास तौर पर सरकारी कर्मचारियों और संगठित क्षेत्र के कर्मियों को ध्यान में रखकर लाई गई है। LTC CASH VOUCHER योजना के तहत सरकार सरकारी कर्मियों को 2018 से 2021 के दौरान एक लीव ट्रैवल कंसेशन पर नकद भुगतान करेगी। हालाँकि जो भी कर्मचारी इस योजना में शामिल होना चाहते हैं, उन्हें किराए की तीन गुना कीमत की वस्तु या सेवा खरीदनी होगी।
वहीं उन वस्तुओं को ही खरीदना ज़रूरी होगा जिन पर 12 फ़ीसदी या उससे ज़्यादा जीएसटी लगता है। सरकार के मुताबिक अगर केंद्र के कर्मचारी, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के कर्मचारी और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के कर्मचारी इस योजना में शामिल होते हैं तो इस पर 7,575 करोड़ रुपए खर्च होंगे। लेकिन इससे अर्थव्यवस्था में 19,000 करोड़ रुपए की मांग पैदा होगी। अब आते हैं दूसरी योजना यानी विशेष पर्व अग्रिम योजना पर। इस योजना के तहत सरकार राजपत्रित और गैर राजपत्रित कर्मचारियों द्वारा मांग को बढ़ाने के लिए दस हजार रुपए की ब्याज मुक्त अग्रिम राशि देगी। हालाँकि उन्हें यह अग्रिम राशि 31 मार्च 2021 तक खर्च करनी होगी। दूसरे प्रस्ताव के तहत सरकार ने पूंजीगत व्यय पर विचार किया है। आपको बता दें कि इस प्रस्ताव के तहत सरकार दो तरह के प्रावधान लाने जा रही है। पहला, राज्यों के लिए विशेष सहायता और दूसरा, संवर्धित बजट प्रावधान। राज्यों के लिए विशेष सहायता को तीन भागों में बांटा गया है। पहले भाग के तहत पूर्वोत्तर के हर एक राज्य को 200 करोड़ रुपए, जबकि उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश दोनों को अलग-अलग 450 करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी। दूसरे भाग के तहत बाकी बचे सभी राज्यों के लिए पिछहत्तर सौ करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी, जबकि तीसरे भाग के तहत राज्यों को 12,000 करोड़ रुपए का ब्याज मुक्त ऋण दिया जाएगा। लेकिन इसमें वे राज्य ही शामिल होंगे जो आत्मनिर्भर भारत अभियान में बताए गए चार में से तीन सुधारों पर खरे उतरे हैं। संवर्धित बजट प्रावधान की बात करें तो इसके तहत सरकार ने सड़क, रक्षा, जलापूर्ति, शहरी विकास और घरेलू रूप से उत्पादित पूंजीगत उपकरणों पर खर्च के लिए अतिरिक्त पच्चीस हजार करोड़ रुपए का बजट जोड़ने का फैसला लिया है। वित्त मंत्रालय ने पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा उनके पाँच स्वायत्त संस्थानों से खुद को अलग करने और दो अन्य स्वायत्त संस्थानों के विलय का प्रस्ताव रखा है। इससे मंत्रालय के तहत आने वाले स्वायत्त संगठनों की संख्या 16 से कम होकर 9 रह जाएगी। यह प्रस्ताव सार्वजनिक निधि के कुशल उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए लाया गया है। इसके अलावा स्वायत्त निकायों के मामले में मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस को भी बढ़ाया जा सकेगा। डिसएंगेज करने के लिए भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल, भारतीय प्लाईवुड उद्योग अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान बेंगलुरु, सीपीआर पर्यावरण शिक्षा केंद्र चेन्नई और centre for environment education Ahmedabad के नाम की सिफारिश की गई है। इस डिसएंगेजमेंट में दो पहलू शामिल होंगे। पहला, समयबद्ध तरीके से संस्था को सरकारी समर्थन से अलग करना और दूसरा, संस्थानों के प्रबंधन से अलग होकर संबंधित उद्योग या हितधारकों को उन्हें चलाने की अनुमति देना। प्रस्ताव के मुताबिक भारतीय वन्य जीव संस्थान और भारतीय वन प्रबंधन संस्थान को तीन साल की समयावधि में मंत्रालय से डिसएंगेज करके डीम्ड विश्वविद्यालयों में परिवर्तित किया जा सकता है। इससे इन संस्थानों को अधिक पाठ्यक्रम शुरू करने और फैकल्टीज को बढ़ाने की अधिक स्वतंत्रता मिलेगी। इसके अलावा society of integrated coastal management को national centre for sustainable coastal management के साथ विलय करने का सुझाव भी दिया गया है।
इसके पीछे यह तर्क दिया जा रहा है कि जहाँ एक तरफ़ दोनों संगठनों की एक जैसी भूमिका है, वहीं विलय से आर्थिक बोझ भी कम पड़ेगा। इस विलय के साथ साथ सलीम अली पक्षी विज्ञान और प्रकृति विज्ञान केंद्र को पर्यावरण मंत्रालय के साथ विलय करने की सिफारिश भी की गई है।
जूट उद्योग को बढ़ावा देने के मकसद से cabinet committee of economics affairs ने एक फैसला लिया है। खाद्यान्नों की पैकेजिंग के लिए 100 फ़ीसदी एवं शक्कर की पैकेजिंग के लिए 20 फ़ीसदी जूट के प्रयोग का प्रावधान किया गया है। यह निर्णय पश्चिम बंगाल में 3.7 लाख मजदूरों और 40 लाख किसानों को लाभ पहुंचाएगा। सरकार का यह निर्णय JUTE PACKAGING मटेरियल अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के तहत आया है। अधिनियम के मुताबिक सरकार को कुछ उत्पादों के लिए JUTE PACKAGING को अनिवार्य करने के प्रावधान करने होंगे। अगर पैकेजिंग मटेरियल की सप्लाई में किसी भी तरह की कमी होती है तो वस्त्र मंत्रालय अन्य मंत्रालयों के मशवरा पर इन प्रावधानों में कुछ ढिलाई दे सकता है। आपको बता दें कि जूट एक बायोडिग्रेडेबल फ़सल है, जो कि विशेष तौर पर गंगा डेल्टा में उगाई जाती है। यह एक उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु फ़सल है, जिसके बेहतर विकास के लिए अधिकतम औसत तापमान 34 डिग्री सेल्सियस, जबकि न्यूनतम औसत तापमान 15 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। वाटर लॉगिंग होना इस फ़सल के लिए अनुकूल नहीं है। कपास के बाद जूट दूसरा सबसे ज़रूरी प्राकृतिक फाइबर है। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के प्रमुख भागों में जूट का उत्पादन किया जाता है। सरकार कोड ऑन वेजेस को तैयार कर रही है। माना जा रहा है कि जो लोग सेक्सुअल हैरेसमेंट के केस का सामना कर रहे हैं, वे अपने बोनस से वंचित हो सकते हैं। कोड ऑन वेजेस के ज़रिए पेमेंट ऑफ़ बोनस एक्ट 1965 को रिप्लेस किया जा रहा है। वर्तमान कानून के मुताबिक एम्प्लॉय को बोनस से केवल फ्रॉड, हिंसक कृत्य और चोरी जैसे मामलों में प्रतिबंधित किया जाता है। पेमेंट ऑफ़ बोनस एक्ट 1965 के तहत वेतन का न्यूनतम आठ दशमलव तीन तीन फ़ीसदी बोनस देय है और अधिकतम वेतन का बीस फ़ीसदी है। यह प्रावधान इक्कीस हजार रुपए तक का वेतन पाने वाले सभी कर्मचारियों पर लागू होता है। हालाँकि कोड ऑन वेजेस के तहत इनका निर्धारण किया जाना अभी बाकी है। बोनस वह अमाउंट होता है जो किसी भी एम्प्लॉय को कंपनी द्वारा सैलरी से अलग दिया जाता है। बोनस विशेष तौर पर एम्प्लॉय को उसके अच्छे काम के लिए मोटिवेट करने के उद्देश्य से दिया जाता है। Code on social security bill 2020 के ज़रिए पहली बार भारतीय कानून में प्लेटफॉर्म वर्क को परंपरागत रोज़गार की श्रेणी से अलग परिभाषित करने का प्रयास किया गया है। इसके मुताबिक प्लेटफॉर्म वर्क परंपरागत एम्प्लॉयर एम्प्लॉय व्यवस्था से अलग होता है।
इसमें एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए व्यक्ति या संस्थाएँ लोगों को सेवाएँ मुहैया कराती हैं। हालाँकि प्लेटफॉर्म वर्क एसोसिएशन द्वारा कोड की आलोचना की जा रही है। इसकी वजह कोड में गिग वर्क और असंगठित रोज़गार से अलग प्लेटफॉर्म वर्क को परिभाषित न करने को बताया गया है। कोड में आधारभूत कल्याणकारी उपायों के लिए केंद्र सरकार, प्लेटफॉर्म एग्रीगेटर्स और वर्कर्स की संयुक्त ज़िम्मेदारी की बात की गई है। लेकिन किस स्टेक होल्डर की किस स्तर की ज़िम्मेदारी रहेगी, यह तय नहीं किया गया है। आपको बता दें कि हर कंपनी में कुछ ऐसे काम होते हैं जिन्हें स्थायी कर्मचारियों के बजाय अस्थायी कर्मचारियों के ज़रिए करवाया जा सकता है। इसमें कंपनियाँ काम के आधार पर भुगतान करती हैं। इन्हें Gig workers के नाम से जाना जाता है। पंद्रहवें वित्त आयोग ने हाल ही में अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी है। इसमें 2021-22 से 2025-26 की अवधि के लिए केंद्र और राज्यों के बीच फंड्स के वितरण की सिफारिशें हैं। इसके अलावा इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा और रक्षा खर्च के वित्त पोषण के लिए एक नए नॉन लैप्सेबल कोष के गठन और राज्यों के लिए प्रदर्शन प्रोत्साहन की पेशकश की गई है। दरअसल एन के सिंह की अध्यक्षता वाले पंद्रहवें वित्त आयोग को 2020-21 से 2024-25 की अवधि के लिए सिफारिशें देने के लिए गठित किया गया था। लेकिन अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति को ध्यान में रखते हुए आयोग ने पिछले साल 2020-21 के लिए एक अंतरिम रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इस अंतरिम रिपोर्ट में करों के विभाज्य पूल में राज्यों की हिस्सेदारी बयालीस फ़ीसदी से घटाकर इकतालीस फ़ीसदी की गई थी। इस साल की रिपोर्ट का शीर्षक finance commission in Covid times है। इस मुख्य रिपोर्ट के अलावा दो और वॉल्यूम्स को भी राष्ट्रपति के सामने प्रस्तुत किया गया है। पहले में केंद्र सरकार की वित्तीय स्थिति पर ध्यान केंद्रित किया गया है। इसमें केंद्र के प्रमुख विभागों की गहन जाँच, केंद्र के सामने मध्यम अवधि की चुनौतियाँ और भविष्य के लिए एक रोड मैप को शामिल किया गया है। वहीं दूसरा पूरी तरह से राज्यों को समर्पित है। इसमें प्रत्येक राज्य का गहराई से वित्तीय विश्लेषण किया गया है। हाल ही में National Payments Corporation of India ने व्हाट्सएप को मल्टी बैंक मॉडल में यूपीआई पर लाइव होने की मंजूरी दे दी है। अब व्हाट्सएप 20 मिलियन उपयोगकर्ताओं तक लेन देन की सेवा मुहैया करा सकता है। हालाँकि आरबीआई से अंतिम मंजूरी मिलने के बाद व्हाट्सएप सभी यूज़र्स यानी कि लगभग 400 मिलियन से अधिक यूज़र्स को यह सुविधा मुहैया करा पाएगा। इसके साथ ही एनपीसीआई ने किसी भी थर्ड पार्टी के लिए यूपीआई से लेन देन की कुल वॉल्यूम का 30 फ़ीसदी का कैप लगाने का निर्देश भी दिया है। यह 1 जनवरी 2021 से प्रभावी होगा, यानी वैसा थर्ड पार्टी ऐप जो भुगतान भेजने और प्राप्त करने के लिए एनपीसीआई प्लेटफॉर्म का उपयोग करता है, वह यूपीआई पर किए जा रहे कुल भुगतान का 30 फ़ीसदी से अधिक निष्पादित नहीं कर पाएगा। 30 फ़ीसदी की गणना पिछले तीन महीनों में हुए कुल ट्रांजैक्शन पर की जाएगी। हालाँकि यह कैप मौजूदा सुविधा प्रदाताओं पर तुरंत लागू नहीं होगा।
इन कंपनियों को मानदंडों का पालन करने के लिए 2023 तक का समय दिया गया है। दरअसल फ़ोन पे और गूगल पे की वर्तमान में बाज़ार हिस्सेदारी लेन देन की मात्रा के अनुसार लगभग 40 फ़ीसदी है। आपको बता दें कि National Payments Corporation of India Bharat में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक अम्ब्रेला संगठन है। इसका गठन भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत किया गया है। भारत में एक मज़बूत भुगतान और निपटान अधोसंरचना बनाने के लिए यह आरबीआई और भारतीय बैंक संघ की एक पहल है। यह कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 8 के प्रावधानों के तहत एक not for profit company है। यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस एक ऐसी प्रणाली है जो कई बैंक खातों को एक ही मोबाइल एप्लीकेशन में अटैच करने की सुविधा देती है। इससे सिमलेस फंड राउटिंग और मर्चेंट भुगतानों में आसानी रहती है। यह पीयर टू पीयर लेन देन को भी पूरा करता है, जिसे आवश्यकता और सुविधा के अनुसार स्केड्यूल और भुगतान किया जा सकता है। बीते दिनों कंपटीशन कमीशन ऑफ़ इंडिया यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने गूगल पे के संबंध में गूगल के खिलाफ जाँच का आदेश दिया है। इसकी वजह गूगल द्वारा खुद के डिजिटल भुगतान एप्लीकेशन गूगल पे में अपने प्रभाव का दुरुपयोग करना है। सीसीआई यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ़ इंडिया का मानना है कि गूगल ने प्रतिस्पर्धा अधिनियम की धारा चार के कई प्रावधानों का उल्लंघन किया है। गौरतलब है कि प्रतिस्पर्धा अधिनियम की धारा चार बाज़ार में किसी कंपनी द्वारा अपने प्रभाव के दुरुपयोग से संबंधित है। सीसीआई ने एंड्रॉइड ओएस वाले स्मार्टफ़ोन में गूगल पे के प्री इंस्टॉलेशन और गूगल प्ले के भुगतानों के रूप में इन ऐप बिलिंग पर जाँच को आगे बढ़ाने का निर्णय लिया है। इन ऐप बिलिंग के तहत पेटीएम सरीखे ऐप डिजिटल सामानों की इन ऐप खरीदारी के लिए गूगल प्ले स्टोर के बिलिंग सिस्टम का उपयोग करते हैं। इसमें इन ऐप मालिकों को लेन देन का 30 फ़ीसदी शुल्क के रूप में भुगतान करना पड़ता है। इस तरह के उस शुल्क से गूगल पे के प्रतियोगियों की लागत बढ़ जाती है, जो कि प्रतिस्पर्धी बाज़ार के नियमों के विपरीत है। केंद्र सरकार ने घरेलू विनिर्माण निवेश को बढ़ावा देने के लिए 10 और क्षेत्रों में भी पीएलआई यानी production linked incentive scheme launch की है। इसके लिए अगले पाँच सालों में एक दशमलव चार छह लाख करोड़ रुपए का बजट आउटले रखा गया है। इन 10 सेक्टर्स में food processing, telecom, electronics, textile, speciality steel, automobiles और auto components, solar photovoltaic modules और वाइट गुड्स मसलन एयर कंडीशनर और एलईडी शामिल हैं।
इससे पहले सरकार ने PLI SCHEME को मेडिकल डिवाइसेस, मोबाइल फोन्स और विशेष फार्मास्यूटिकल्स उत्पादों के लिए लॉन्च किया था। हालाँकि अब पीएलआई के दायरे में कई और फार्मास्यूटिकल्स उत्पाद मसलन कॉम्प्लेक्स जेनेरिक्स, एंटी कैंसर और diabetic drugs, in vitro diagnostic devices को भी लाया गया है। स्कीम का मकसद इन 10 क्षेत्रों में विनिर्माणकर्ताओं को वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए निवेश को आकर्षित करना है। केंद्र सरकार ने हाल ही में Metro Neo के लिए राष्ट्रीय मानक निर्देशों को मंजूरी देने का निर्णय लिया है। यह रेल पारगमन प्रणाली 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों या बड़े शहरों के सब अर्बन क्षेत्रों में शुरू की जाएगी। इसमें राज्य सरकारों और शहरी स्थानीय निकायों को उनकी जरूरत के मुताबिक प्रस्ताव तैयार करने की छूट दी गई है। दरअसल भारत में प्रदूषण और ट्रैफिक जैसी समस्या बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में मोबिलिटी को रैंप अप और ऑप्टिमाइज करने की जरूरत महसूस हो रही है और अर्बन मोबिलिटी की आधुनिक अवधारणा भी वाहनों के बजाय लोगों का मूवमेंट बढ़ाने पर जोर देती है। इस लिहाज से Metro Neo पहल को जरूरी समझा जा रहा है। Metro Neo एक कम लागत वाली शहरी रेल पारगमन प्रणाली है। इसमें रबड़ के टायरों का इस्तेमाल होता है। इसे चलाने के लिए ओवरहेड तारों से पावर मुहैया कराया जाता है। Metro Neo सिस्टम पारंपरिक मेट्रो ट्रेनों की तुलना में हल्का और छोटा है। इसकी क्षमता सामान्यतः 10 टन के लोड की है, यानी कि यह उन जगहों के लिए उपयुक्त है जहां ट्रैफिक की मांग पीक टाइम में लगभग 8000 यात्रियों की है। इसमें मेट्रो ट्रेन की तुलना में लगभग 25% का ही लागत खर्च अनुमानित है। हालिया खबरों से पता चला है कि कश्मीर से केसर के पौधों के बीज सिक्किम ट्रांसपोर्ट किए गए हैं। सिक्किम के यांगयांग क्षेत्र में इसकी खेती में सफलता मिली है। गौरतलब है कि कश्मीर के पंपोर और सिक्किम के यांगयांग क्षेत्र में जलवायु और भौगोलिक समानताएं हैं। केसर का उत्पादन लंबे समय तक संघ शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के छोटे भौगोलिक क्षेत्र तक सीमित रहा है। दरअसल भारत में पंपोर क्षेत्र को कश्मीर का केसर का कटोरा के नाम से जाना जाता है और इसकी पैदावार कश्मीर के कुछ खास क्षेत्रों तक ही सीमित है। हालाँकि नेशनल मिशन ऑन सैफरन के जरिए इसकी खेती को बेहतर बनाने के प्रयास किए गए हैं। आपको बता दें कि नेक्टर यानी North East Centre for Technology Application and Reach ने भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र में समान गुणवत्ता और उच्च मात्रा में केसर के उत्पादन के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है। नेक्टर भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक स्वायत्त संस्था है।
पिछले दो तीन सालों में जिस तरह लक्ष्मी विलास बैंक की वित्तीय हालत बिगड़ी है, उसे देखते हुए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने इस बैंक को 16 दिसंबर 2020 तक के लिए मोरेटोरियम के यानी पाबंदी के अंतर्गत ला दिया है। वहीं इस बैंक से निकासी पर भी पाबंदी लगा दी गई है और फ़िलहाल जमाकर्ता पच्चीस हज़ार रुपए से ज़्यादा की रकम नहीं निकाल सकते। इसके आगे आरबीआई ने सरकार से गुजारिश की है कि लक्ष्मी विकास बैंक का सिंगापुर के डीबीएस बैंक की भारतीय इकाई में विलय कर दिया जाना चाहिए। इससे बिना कैपिटल इन्फ्यूजन के ही मर्ज्ड इकाई का सीआरएआर यानी capital to risk weighted assets ratio बारह दशमलव पाँच एक फ़ीसदी, जबकि common equity tier one capital नौ दशमलव छह फ़ीसदी हो जाएगा। आरबीआई का मानना है कि अगर दोनों बैंक मर्ज होते हैं तो मर्ज्ड इकाई की क्रेडिट ग्रोथ में मदद मिलेगी, क्योंकि इससे 2500 करोड़ का एडिशनल कैपिटल जुड़ेगा। बता दें कि सरकार ने इस तरह का फैसला बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा 45 के तहत लिया है। इस धारा के मुताबिक अगर आरबीआई को लगता है कि किसी बैंकिंग कंपनी के समामेलन यानी एमेलगमेशन की योजना बनाने के लिए उसका कामकाज रोका जाना ज़रूरी है तो वह सरकार को उस कंपनी को मोरेटोरियम में लाने के लिए सिफारिश कर सकता है। इसके आगे मोरेटोरियम की अवधि में ही अगर आरबीआई को लगता है कि जनता जमाकर्ता या देश के बैंकिंग सिस्टम के हित में बैंकिंग कंपनी का पुनर्गठन या विलय किया जाना ज़रूरी है तो वह उसके लिए योजना बना सकता है। कुछ समय पहले सरकार ने सामाजिक सुरक्षा संहिता केंद्रीय नियम 2020 का मसौदा तैयार किया था। अब प्रक्रिया के तहत इन्हें सरकार ने लोगों के सामने अपनी राय और आपत्ति दर्ज कराने के लिए नोटिफाई किया है। मसौदे के मुताबिक ये नियम कर्मचारियों की भविष्य निधि, कर्मचारी राज्य बीमा निगम, ग्रेच्युटी, मातृत्व लाभ, सामाजिक सुरक्षा और कुछ उपकरों के संबंध में सामाजिक सुरक्षा संहिता 2020 के प्रावधानों के संचालन की व्यवस्था करते हैं। वहीं इसमें असंगठित कामगारों, Gig workers और प्लेटफॉर्म वर्कर्स के लिए सामाजिक सुरक्षा के भी प्रावधान हैं। ड्राफ्ट के मुताबिक अब असंगठित कामगार, Gig workers और प्लेटफॉर्म वर्कर्स केंद्र सरकार के पोर्टल पर खुद का पंजीकरण कर सकेंगे। इसके लिए श्रम और रोज़गार मंत्रालय ने पहले से ही पोर्टल विकसित करने पर काम शुरू कर दिया है। अब इन वर्कर्स को अगर सामाजिक सुरक्षा संहिता के तहत किसी भी तरह का लाभ उठाना है तो उन्हें इस पोर्टल पर पंजीकृत होना ज़रूरी होगा। वहीं बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को केंद्र या राज्य सरकार अथवा राज्य कल्याण बोर्ड के पोर्टल पर पंजीकरण करवाना होगा। इसके अलावा अगर एक बिल्डिंग वर्कर एक राज्य से दूसरे राज्य में जाता है तो वह उस राज्य में लाभों का हकदार होगा जहाँ वह वर्तमान में काम कर रहा है। राज्य के बिल्डिंग वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड की ज़िम्मेदारी होगी कि वह उस कामगार के लाभ सुनिश्चित करे।
बीते दिनों वित्त मंत्री ने आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना की घोषणा की। इसे Aatmanirbhar Bharat 3.0 प्रोत्साहन पैकेज के तहत लाया गया है। इस योजना का उद्देश्य कोविड 19 आर्थिक सुधार चरण के दौरान रोजगार के नए अवसर पैदा करने को प्रोत्साहित करना है। इसके तहत ईपीएफओ यानी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के साथ पंजीकृत प्रतिष्ठानों में नए कर्मचारियों को रोजगार देने पर उनके भविष्य निधि योगदान में सरकार द्वारा सब्सिडी दी जाएगी। यह योजना 1 अक्टूबर 2020 से प्रभावी मानी जाएगी और 30 जून 2021 तक चालू रहेगी। योजना के अंतर्गत जिन संगठनों में कुल कर्मचारियों की संख्या 1000 तक है, उनमें नए जुड़े कर्मचारी की मजदूरी का 24 फीसदी सरकार द्वारा दो सालों तक ईपीएफओ में जमा किया जाएगा। यानी कि कर्मचारी के हिस्से का 12 फीसदी और एम्प्लॉयर के हिस्से का 12 फीसदी दोनों का भुगतान सरकार करेगी। वहीं 1000 से अधिक कर्मचारियों वाले संगठनों में सरकार द्वारा केवल कर्मचारियों के हिस्से की मजदूरी का 12 फीसदी दो वर्षों के लिए ईपीएफओ में जमा किया जाएगा। सब्सिडी राशि को केवल नए कर्मचारियों के आधार सीडेड ईपीएफओ खातों में जमा किया जाएगा। हालाँकि योजना का लाभ उठाने के लिए 50 कर्मचारियों वाले प्रतिष्ठानों में न्यूनतम दो नए कर्मचारियों को जोड़ना होगा, जबकि 50 से अधिक कर्मचारियों वाले संगठनों को कम से कम पाँच कर्मचारियों को जोड़ना होगा। इसके लिए संगठन के सितंबर 2020 में कर्मचारियों की संख्या को आधार माना जाएगा। साथ ही योजना के अंतर्गत केवल वे ही नए कर्मचारी आएँगे जिनका मासिक वेतन पंद्रह हजार रुपए से कम हो, या फिर जिन्होंने 1 मार्च से 30 सितंबर के बीच अपनी नौकरी छोड़ दी और 1 अक्टूबर या उसके बाद फिर से नौकरी शुरू की हो। हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने Aatmanirbhar Bharat 3.0 प्रोत्साहन पैकेज के तहत 12 नए उपायों की घोषणा की। 2.65 लाख करोड़ रुपए का यह प्रोत्साहन पैकेज कोविड 19 महामारी के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने में मदद करेगा। आइए इसके तहत लिए गए उपायों को देखते हैं। इस पैकेज के तहत 10 सेक्टर्स में 1.46 लाख करोड़ रुपए की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम शुरू की जा रही है। एमएसएमई व्यवसायों, मुद्रा उधारकर्ताओं और व्यावसायिक उद्देश्यों वाले इंडिविजुअल्स ऋण के लिए emergency credit line guarantee scheme को 31 मार्च 2021 तक बढ़ाया गया है। इसमें कामत कमेटी द्वारा पहचान किए गए 26 स्ट्रेस्ड सेक्टरों की एंटिटीज के साथ साथ 50 करोड़ रुपए से 500 करोड़ रुपए तक के बकाया ऋण वाले हेल्थ केयर सेक्टर को कवर किया जाएगा। शहरी आवासों के लिए पीएम आवास योजना पर बजट अनुमान से 18,000 करोड़ रुपए के अतिरिक्त परिव्यय की घोषणा की गई है। इससे 18 लाख घरों के निर्माण को पूरा करने में मदद मिलेगी। साथ ही अतिरिक्त 78 लाख नौकरियाँ पैदा होंगी और इस्पात और सीमेंट के उत्पादन और बिक्री में सुधार होगा।
निर्माण और अवसंरचना क्षेत्र में अनुबंधों पर परफॉर्मेंस सिक्योरिटी को कम करके 31 दिसंबर 2021 तक तीन फ़ीसद किया जाएगा। दो करोड़ रुपए तक की कीमत वाले घरों के खरीदारों और डेवलपर्स के लिए कर में राहत की घोषणा की गई है। सरकार राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष में 6000 करोड़ रुपए का इक्विटी निवेश करेगी। किसानों को पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए की उर्वरक सब्सिडी प्रदान की जाएगी। चालू वित्त वर्ष 2021 में पीएम गरीब कल्याण रोज़गार योजना के लिए 10,000 करोड़ रुपए का अतिरिक्त परिव्यय दिया जा रहा है। आइडियाज़ यानी इंडियन डेवलपमेंट असिस्टेंस स्कीम के माध्यम से परियोजना के निर्यात के लिए एग्जिम बैंक को अतिरिक्त 3000 करोड़ रुपए जारी किया जाएगा। रक्षा उपकरणों, औद्योगिक बुनियादी ढांचे और हरित ऊर्जा पर कैपिटल और औद्योगिक व्यय के लिए 10,200 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बजट प्रोत्साहन दिया जाएगा। कोविड 19 के टीका विकास के लिए 900 करोड़ रुपए के आरएनडी अनुदान की घोषणा की गई है।
हाल ही में आरबीआई के एक इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने बैंकिंग सेक्टर से जुड़े कुछ प्रस्तावों को सामने रखा। पीके मोहंती की अध्यक्षता वाले इस समूह का गठन जून 2020 में किया गया था। इस ग्रुप ने कॉरपोरेट्स को बैंकिंग स्पेस में प्रवेश करने, बड़ी एनबीएफसीज को बैंकों में बदलने और बैंकों में प्रमोटरों की हिस्सेदारी 15 फ़ीसदी से बढ़ाकर 26 फ़ीसदी तक करने की सिफारिश की है। गौरतलब है कि बड़े कॉरपोरेट्स और औद्योगिक घरानों को बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास में आवश्यक संशोधन के बाद ही बैंकों के प्रमोटरों के रूप में अनुमति दी जा सकती है। हालाँकि फ़िलहाल आरबीआई कॉरपोरेट घरानों को व्यावसायिक बैंक स्थापित करने या चलाने की अनुमति देने के खिलाफ है। आईडब्ल्यूजी ने पचास हज़ार करोड़ रुपए और उससे अधिक की परिसंपत्ति वाली बड़ी एनबीएफसीज यानी गैर बैंकिंग वित्त कंपनियों को बैंकों में बदलने की बात रखी है। इसके लिए उन्हें कुछ अन्य शर्तों जैसे बतौर एनबीएफसी परिचालन के 10 वर्षों को पूरा करना ज़रूरी है। इसके तहत कॉरपोरेट घरानों के स्वामित्व वाली एनबीएफसीज भी शामिल की जा सकती हैं। ग्रुप ने भुगतान बैंकों यानी पेमेंट बैंक्स को एसएफबी यानी स्मॉल फाइनेंस बैंक में बदलने के नियमों में भी सुधार करने की सिफारिश की है। इसके लिए भुगतान बैंक के रूप में तीन साल के अनुभव को पर्याप्त माना जा सकता है। साथ ही एसएफबी और भुगतान बैंक को सार्वभौमिक बैंक यानी यूनिवर्सल बैंक्स बनाने की शर्त को भी रखा गया है। इसके अलावा आईडब्ल्यूजी ने नए बैंकों को लाइसेंस देने के लिए न्यूनतम प्रारंभिक पूंजी की आवश्यकता से जुड़े प्रावधानों में भी बदलावों को सामने रखा है। सार्वभौमिक बैंकों के लिए न्यूनतम प्रारंभिक पूंजी 500 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 1000 करोड़ रुपए और एसएफबी के लिए 200 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 300 करोड़ रुपए की जाने की सिफारिश की गई है।
हाल ही में सरकार ने एफडीआई यानी विदेशी प्रत्यक्ष निवेश प्रस्तावों के लिए एक नए एकीकृत सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम को 31 मार्च से शुरू करने का फैसला लिया है। डीपीआईआईटी द्वारा प्रस्तावित इस एकीकृत सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम से एफडीआई स्वीकृतियाँ न केवल पारदर्शी, बल्कि समीचीन भी होंगी। इसमें नियामकों, नीति निर्धारकों और सुगमकर्ताओं को सभी को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा, जिसे आवेदनकर्ता डिजिटल रूप से एक्सेस कर सकेगा। दरअसल भारत में एफआईएफपी यानी विदेशी निवेश सुविधा पोर्टल और राज्यों में सिंगल विंडो क्लियरेंस जैसे कई IT platforms की मौजूदगी पहले से ही है। फिर भी निवेशकों को जानकारी जुटाने और विभिन्न हितधारकों से मंजूरी लेने के लिए दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर जाने की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए ही डीपीआईआईटी ने एकीकृत सिंगल विंडो क्लियरेंस सेल का प्रस्ताव रखा था। यह सेल एक वन स्टॉप डिजिटल राष्ट्रीय पोर्टल होगा, जो सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभागों के मौजूदा क्लियरेंस सिस्टम को एकीकृत करेगा। इससे सिंगल एकीकृत आवेदन फॉर्म के ज़रिए ही आवेदक को एंड टू एंड सुविधा सहायता मुहैया कराई जा सकेगी। इसमें निवेश पूर्व सलाह, भूमि बैंकों से संबंधित जानकारी और केंद्रीय व राज्य स्तर पर मंजूरी की सुविधा शामिल है। आपको बता दें कि एफआईएफपी एफडीआई निवेशकों की सुविधा के लिए भारत सरकार का ऑनलाइन सिंगल पॉइंट इंटरफेस है। यह वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के डीपीआईआईटी यानी उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, department of promotion of industry and internal trade द्वारा प्रशासित है। पिछले हफ़्ते चीन ने पहली बार निगेटिव यील्ड डेट की बिक्री की। इसकी यूरोप के निवेशकों के बीच भारी मांग देखी गई। इसकी वजह यूरोप में तुलनात्मक रूप से कम यील्ड होना माना जा रहा है। निगेटिव यील्ड बॉन्ड में निवेशकों को मैच्योरिटी प्राइस खरीद कीमत की तुलना में कम मिलता है। ये बॉन्ड आमतौर पर केंद्रीय बैंकों या सरकारों द्वारा जारी किए जाते हैं, साथ ही निवेशक ब्याज का भुगतान करते हैं। इन बॉन्ड में निवेश दबाव और अनिश्चितता के स्थिति में बढ़ जाता है। वर्तमान में पूरी दुनिया कोविड 19 महामारी का सामना कर रही है। यूरोप के विकसित बाजारों में ब्याज दर बेहद कम है। ऐसे में निवेशक अपनी पूंजी को सुरक्षित करने के लिए इन विकल्पों को अपना रहे हैं। आपको बता दें कि ऐसे वक्त में जब अधिकांश बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ जीडीपी में गिरावट का सामना कर रही हैं, चीन ने सकारात्मक वृद्धि दर्ज की है। 2020 की तीसरी तिमाही में चीन की जीडीपी चार दशमलव नौ फ़ीसदी की दर से बढ़ी है। बीते दिनों सरकार ने एनआईआईएफ में 6000 करोड़ रुपए के इन्फ्यूजन को मंजूरी दी। इस पूंजी प्रवाह का फैसला Aatmanirbhar Bharat 3.0 के तहत ही लिया गया है। इससे 2025 तक एक दशमलव एक शून्य लाख करोड़ रुपए की धनराशि बनेगी, जिसका इस्तेमाल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में हो सकेगा। सरकार इस फंड का इन्फ्यूजन इंफ्रा डेट फंड और इंफ्रा फाइनेंस कंपनी में करेगी। एनआईआईएफ ने ही एक डेट प्लेटफॉर्म की स्थापना की है, जिसमें एनबीएफसी इंफ्रा डेट फंड और एनबीएफसी इंफ्रा फाइनेंस कंपनी शामिल हैं।
सरकार ने यह फैसला 111 लाख करोड़ रुपए की नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन की फंडिंग में सपोर्ट के मकसद से लिया है। इसके तहत सरकार पहले ही बाईस हज़ार करोड़ रुपए दे चुकी है। एनआईआईएफ यानी national investment and infrastructure fund की स्थापना भारत सरकार ने की थी, जो देश के इंफ्रा क्षेत्र के लिए दीर्घकालिक पूंजी मुहैया कराता है। एनआईआईएफ में तीन तरह के फंड्स हैं, master fund fund of funds और strategic opportunities fund. Master fund प्राथमिक तौर पर परिवहन और ऊर्जा जैसे मुख्य और बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में इन्वेस्ट करता है। फंड ऑफ़ फंड्स कुछ गतिशील क्षेत्रों जैसे जलवायु अवसंरचना, मध्यम आय और वहनीय आवास, डिजिटल कंज्यूमर प्लेटफॉर्म्स इत्यादि में इन्वेस्ट करता है। जबकि स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटीज़ फंड एक प्राइवेट इक्विटी फंड है जो छोटे पूंजीगत सेक्टर्स पर फोकस करता है। एनपीसीआई यानी national payments corporation of India में शेयरधारक संस्थाओं की संख्या बढ़कर सड़सठ हो गई है। अब इसके शेयरधारक संस्थाओं में न केवल बैंक बल्कि भुगतान बैंक, लघु वित्त बैंक और भुगतान ऑपरेटर भी शामिल हो गए हैं। एनपीसीआई के कुछ नए शेयरधारकों में India post payment bank, Paytm payment bank, MobiKwik, Amazon Pay, Pine Labs, PhonePe इत्यादि शामिल हैं। एनपीसीआई ने आरबीआई द्वारा रेगुलेटेड 131 संस्थाओं को निजी प्लेसमेंट का प्रस्ताव भेजा था, जिसमें से 19 संस्थाओं को एनपीसीआई में शेयर आवंटित किए गए। इन 19 संस्थाओं को एनपीसीआई के इक्विटी शेयरों की चार दशमलव छह तीन फ़ीसदी दी गई है, यानी लगभग इक्यासी दशमलव छह चार करोड़ रुपए के निजी प्लेसमेंट को पूरा किया गया है। एनपीसीआई की स्थापना महज 10 कोर प्रमोटर बैंकों ने आरबीआई के साथ मिलकर बतौर not for profit company की थी। इनमें State Bank of India, Punjab National Bank, Canara Bank, Bank of Baroda, Union Bank of India, Bank of India, ICICI Bank, HDFC Bank, Citi Bank और एचएसबीसी शामिल हैं। हालाँकि सितंबर 2016 में एनपीसीआई ने अपने शेयर धारिता आधार को 10 बैंकों से बढ़ाकर छप्पन बैंकों का कर दिया था।